Hello friends, welcome to my channel. So friend, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं BA second year English literature का प्रोज, जिसका नाम है ऑन superstition, जो कि A.G. gardner द्वारा लिखा गया है। सो, इसमें जो नरेटर है वो superstition के बारे में बताते हैं। superstition का मीन्स होता है अंधविश्वास। तो जो A.G. gardner हैं वो इंग्लैंड के रहने वाले हैं और वहाँ पर जो भी अंधविश्वास, जो भी superstition को फॉलो किया जाता है, उन सभी अंधविश्वास के बारे में बताते हैं। तो नॉर्मली हम भी देखते हैं कि जो इंडियन सोसाइटीज़ होती हैं वहाँ पर भी बहुत सारे superstition हैं जो वो फॉलो किए जाती हैं। जैसे कि अगर कोई इंसान है वो घर से बाहर किसी काम के लिए जाता है, अगर वो खुद ही या फिर कोई और फैमिली मेम्बर में छींक मार दे तो वो क्या है कि दो मिनट के लिए रुक जाता है, काम के लिए नहीं जाता है। सो इसी तरीके से अगर कोई बिल्ली रास्ता काट जाती है तो भी क्या है उसे भी, यानी कि superstition मान लिया जाता है। सो इसी तरीके से जो नरेटर है वो भी superstition के बारे में बताती हैं। तो यहाँ पर जो नरेटर है वो नंबर थर्टीन के बारे में बताती हैं कि इंग्लैंड में जो लोग हैं उनकी मेंटलिटी नंबर थर्टीन के लिए क्या है, वो नंबर थर्टीन को अच्छा नहीं मानती हैं। So in this essay, इस essay में the writer has placed the role of number thirteen where in a street of London a man was murdered. तो यहाँ पर जो नरेटर हैं वो बताते हैं नंबर थर्टीन के बारे में। वो कहते हैं कि इंग्लैंड में एक स्ट्रीट थी, एक सड़क थी जिसका नंबर क्या था, थर्टीन, और वहाँ पर क्या है एक इंसान का मर्डर हो गया था। This letter of thirteen did not play any role behind the tragic incident. On the other hand, तो यहाँ पर जो नरेटर है वो कहते हैं कि ज़रूरी नहीं है कि उस स्ट्रीट का जो नंबर था वो थर्टीन था, इसी कारण वहाँ पर मर्डर हुआ है। यानी कि मर्डर तो होना ही था, लेकिन क्या है कि जो लोग हैं उनकी यही धारणा थी, यही superstition था कि वो जो स्ट्रीट है उसका नंबर क्या था, थर्टीन। तो जो थर्टीन नंबर है वो सही नहीं है, इसी कारण क्या है वहाँ पर ये ट्रेजिक इंसिडेंट हुआ है, यानी कि दुख भरी घटना हुई है। ऑन the other hand, लेकिन दूसरी तरफ, it was merely a coincidence, कि यहाँ पर जो नरेटर है वो कहती हैं कि ये कोइंसिडेंस है, यानी कि नॉर्मली ये हुआ है, ऐसा नहीं है कि मर्डर किसी और स्ट्रीट में नहीं हो सकता था, किसी भी नंबर, कोई भी स्ट्रीट नंबर में हो सकता था, लेकिन नंबर थर्टीन में हुआ है तो ये कोई superstition नहीं है, कोइंसिडेंस है। Many person even despise the number thirteen and they get irrational terror of their this number. तो यहाँ पर जो नरेटर हैं वो कहते हैं कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि नंबर थर्टीन को लेकर बहुत ज़्यादा अंधविश्वास हैं, उनमें क्या है नंबर थर्टीन को लेकर इरेशनल टेरर यानी कि डर है। इवन इन हॉस्पिटल, तो नरेटर कहते हैं कि यहाँ तक कि जो हॉस्पिटल्स होते हैं वहाँ पर भी the number of thirteen carries bad luck. तो जो हॉस्पिटल है वहाँ पर भी ये माना जाता है कि जो नंबर थर्टीन है वो क्या है, एक बैड लक है, और इसी कारण क्या है कि जो हॉस्पिटल है वहाँ पर नंबर थर्टीन का बेड नहीं होता है। अगर होता भी है तो क्या है कि वहाँ पर कोई भी इंसान यूज़ नहीं करता उस बेड को, मीन्स कि उस बेड पर कोई भी नहीं लेटता। The writer is of view that physical recovery is based on mental as well as यहाँ पर मेंटल आएगा मैटर लिखा हुआ है mental as well as well as physical utility तो जो नेटर है वो बताते हैं कि जो इंसान है उसकी जो फ़िज़िकल रिकवरी है, यानी कि अगर हमें चोट लग जाती है तो हम कब सही होंगे? तो ये जो बात है, ये किस पर डिपेंड करती है? हमारी मानसिक शक्ति पर, इसके साथ ही फ़िज़िकल यूटिलिटी पर। In support of his argument और इसी बात को लेकर जो नरेटर है वो बताते हैं the writer has quoted the example of Dennis Thevenin who had proved that it was useless to get terror by the number of thirteen तो यहाँ पर जो नरेटर है वो क्या है? एक एग्जाम्पल देते हैं डेनिस का। वो कहते हैं कि उन्होंने प्रूव किया है कि ये यूजलेस है टू गेट कि डरना नंबर थर्टीन से हमें डरना ये यूजलेस है। In his eyes the common human being are under of influence of superstition understanding तो यहाँ पर जो नेटर है वो कहते हैं कि उन्होंने बहुत सारे ऐसे लोगों को देखा है जो कि इस प्रकार के superstition से बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस प्रभावित होते हैं। Even the ladder kept against a house side not consider as a favourable event तो यहाँ पर जो राइटर हैं वो अलग अलग यानी कि अंधविश्वास के बारे में बताती हैं। वो कहती हैं कि जो नंबर थर्टीन है वो लोगों के द्वारा अच्छा नहीं माना जाता है। उन्हें लगता है कि जो number thirteen street number thirteen है जो वहाँ पर एक मर्डर हुआ है, वो इसी कारण हुआ था क्योंकि उस स्ट्रीट उस गली का जो नंबर है वो क्या था? थर्टीन इसके साथ ही ये माना जाता है कि हॉस्पिटल में भी नंबर थर्टीन के बेड्स नहीं होते हैं या फिर उनका यूज़ नहीं किया जाता है। इसके साथ ही नरेटर बताते हैं कि अगर एक हाउस साइड के अगेंस्ट एक लैडर हो, यानी कि पौड़ी रखी हुई हो तो उसे भी क्या है अच्छा नहीं माना जाता है, ये एक फेवरेबल इवेंट नहीं होता है। इसके बाद आगे बताते हैं the people in general feel uneasiness in the wire of superstition कि जो लोग अंधविश्वास में बिलीव करते हैं, वो क्या है अनईजीनेस हो जाती हैं रेस्टलेस हो जाती हैं, बेचैन हो जाती हैं। The author realise that जो ऑथर है वो ये रियलाइज़ करती हैं superstition only create mental fantasy कि ये जो अंधविश्वास है, ये किसके द्वारा होता है? हमारी जो मानसिक यानी कि सोच होती है फैंटेसी होती है, उसके द्वारा क्रिएट होता है। साइंस हैज़ ट्राइड जो साइंस है, विज्ञान है, उसने बहुत सारी क्या है डिस्कवरी की है, खोज की है, जिसके कारण क्या है कि वो कोशिश करती है it's best to root out the feeling of superstition कि वो लोगों के जो अंधविश्वास है उसे दूर कर सके। It is a fact that ये एक तथ्य है हैप्पीनेस खुशी और misery is not directly influence by superstition कि ये एक फैक्ट सी बात है कि जो हमारी खुशी होती है या फिर हमारा जो दुख होता है, वो डायरेक्ट इन्फ्लुएंस प्रभावित नहीं होता है superstition के द्वारा। The great historical personalities like Pompey Alexander Croesus and other had the least faith in superstition तो यहाँ पर बताते हैं कि ये जितने भी लोग हैं, ये भी कहीं ना कहीं अंधविश्वास में बिलीव करते थे। इवन क्या है कि ये बहुत ज़्यादा हिस्टोरिकल पर्सनैलिटी थी, यानी कि इतिहास में इनका बहुत बड़ा नाम था। इन फैक्ट इसके साथ ही जो राइटर है वो बताती हैं it is a fact that in ancient time कि पुराने समय में क्या था the farmer of ancient Greece कि जो यानी कि जो ग्रीस के फार्मर्स होते थे, किसान होते थे use to consult and keep faith in omen and oracles तो जो किसान है वो भी बहुत ज़्यादा फेथ करते थे, यानी कि विश्वास करते थे शगुन और अपशगुन पर। तो वो कोई भी काम करते थे तो वो पहले देखते थे कि ये जो हम काम कर रहे हैं, ये सही है या फिर गलत है, यानी कि कुछ भी काम करने पर कोई अपशगुन ना हो जाए। Misunderstanding and ignorance create superstition इसके साथ ही जो राइटर हैं वो बताती हैं कि ये जो अंधविश्वास है, ये किस कारण होता है? हमारी मिसअंडरस्टैंडिंग के कारण या फिर हमारी इग्नोरेंस के कारण। यानी कि जब हमें किसी बात के बारे में नहीं पता होता है और कोई काम गलत हो जाता है तो हमें लगता है कि वो क्या है, एक यानी कि superstition हम उसे बना लेते हैं। The flight of crows and the activities of animal create superstition, suspicion and superstition on the tender mind and feeling of human being. तो यहाँ पर जो नेटर है वो कहती हैं कि अगर यानी क्रोज यानी जो कौवे होते हैं, उनकी फ़्लाइट अगर जो कौवे हैं वो हमारे ऊपर से उड़कर जाते हैं या फिर कोई भी अदर एनिमल्स की एक्टिविटीज़ होती हैं तो क्या है कि हमारे अंदर क्या है, कहीं ना कहीं शक आ जाता है कि जैसे मान लीजिए कि अगर कोई कुत्ता है, अगर वो रात को रो रहा होता है तो हमें लगने लग जाता है कि शायद कुछ गलत होने वाला है या फिर अगर बिल्ली रात को रोने लग जाती है तो भी क्या है, हमारे अंदर एक सस्पिशन आने लग जाता है कि डर बैठने लग जाता है और बाई चांस यानी कि को इंसिडेंस हो जाए कि उसी दिन या फिर अगले दिन किसी की डेथ हो जाती है तो वही जो बात है वो क्या है कि हमारा एक पक्का विश्वास बन जाता है और वही जो चीज़ है वो बाद में क्या है superstition का रूप ले लेती है। और यही जो अंधविश्वास होता है, ये हमारे माइंड में बैठ जाता है और हमें क्या है, इन्हीं बातों से डर लगने लग जाता है। तो यहाँ पर जो नरेटर है वो superstition अंधविश्वास के बारे में बताती हैं कि जो साइंस उसने बहुत ज़्यादा कोशिश की है इन superstition को कम करने की, इसे ख़त्म करने की, जिसके कारण क्या होता है कि ये जो अंधविश्वास है ये हमारा कम तो हुआ है लेकिन पूरी तरह से ख़त्म नहीं हुआ है। तो यहाँ पर जो नरेटर है उन्होंने एक आर्मी पर्सन के बारे में, एक सोल्जर के बारे में बताया था कि वो जो पर्सन होता है वो युद्ध में जाता है, वहाँ पर लड़ाई करता है और वो बहुत ज़्यादा घायल हो जाता है, फिर भी क्या है उसकी जान बच जाती है। लेकिन जैसे उसे हॉस्पिटल में लेकर जाती हैं और वहाँ पर उसे बेड नंबर थर्टीन पर लेटाया जाता है तो क्या होता है कि जब उस सोल्जर का यानी कि इलाज किया जा रहा होता है तब वो सही हो रहा होता है, उसमें रिकवरी हो रही होती है। लेकिन जैसे उसे ये बात पता चलती है कि वो बेड नंबर थर्टीन पर लेटा हुआ है तो कहीं ना कहीं उसके माइंड में वही नंबर थर्टीन को लेकर यानी जो superstition है वो यानी कि जाग जाता है, उसे लगने लग जाता है कि वो बेड नंबर थर्टीन पर लेटा हुआ है और ये जो नंबर थर्टीन है वो सही नहीं है, ये सही वर्ड नहीं है, जिसके कारण क्या है कि कहीं ना कहीं उसकी जो मेंटलिटी थी उसी के कारण क्या है उसकी डेथ हो जाती है। तो नरेटर कहते हैं कि जो इंसान है उसमें सबसे मेन चीज़ होती है मेंटलिटी। अगर हम अपने माइंड को सही रखते हैं तो सभी काम सही होते हैं, लेकिन अगर हम अपने माइंड में ही अलग अलग फालतू की बातें लेकर रखेंगे तो क्या है कि हर एक काम गलत होगा और हर हम क्या है कि उसी गलत काम को एक superstition बना लेते हैं। सो, यहाँ पर जो gardner है उन्होंने superstition के बारे में बताया है। सो होपफुली आपको ये जो ऐसे की स्टोरी है वो समझ में आ गई होगी। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, आपका डाउट दूर कर दिया जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो like my video, subscribe my channel. Thank you friends for watching my video. Thank you.